भारत देश इस साल आजादी का अमृत महोत्सव भी मना रहा है और अपनी 75वीं सालगिरह भी मनाएगा। और शायद इसीलिए जगह जगह पर आप देखेंगे कि भारत की आजादी में जिन बड़े नेताओं का, जिन लोगों का योगदान रहा, उनकी तस्वीरें आपको जगह पर दिखाई देंगी। हम इस वक्त जामिया नगर में हैं और मेरे पीछे आप देख सकते हैं ये फ्रीडम फाइटर्स फाउंटेन बनाया गया है आम आदमी पार्टी की तरफ से। और यहाँ पे तमाम जो बड़े देश के लिए नेता रहे, जिन्होंने अपनी जीवन का योगदान दिया भारत की आजादी के लिए, उनकी तस्वीरें लगी हुई हैं। एक तरफ आप देख सकते हैं महात्मा गांधी हैं और वहां से शुरू करके आगे तक आप देख सकते हैं कि शहीद अशफाक उल्ला खान है, शहीद भगत सिंह है, शहीद सुखदेव हैं, मोहम्मद अली जौहर हैं, मौलाना हसन मदनी है वहां पर। तो तमाम लोगों की तस्वीरें लगी हुई हैं। लेकिन एक तस्वीर पर मैं आपका जो ध्यान है वो आकर्षित करना चाहूंगी और वो है मौलाना महमूदुल हसन की तस्वीर। कौन है मौलाना महमूदुल हसन? पहले तो आप ये समझिए कि जिनकी यहाँ तस्वीर लगी है, इनका भारत के आजादी में कोई योगदान नहीं है। मौलाना महमूदुल हसन बांग्लादेश के बड़े इस्लामिक स्कॉलर्स में से माने जाते हैं। ये इनका जन्म 5 जुलाई 1950 में हुआ था और तमाम ऐसे जो बड़े बांग्लादेश के जो इस्लामिक प्लेटफॉर्म्स हैं, इनके लीडर रह चुके हैं। हाल ही में ये खतीब भी बने थे एक जो इस्लामिक यूनिवर्सिटी है उसकी, और चांसलर भी रह चुके हैं जामिया इस्लामिया दारुल उलूम की बांग्लादेश में। तो ये रही इनकी कहानी। ये तो बांग्लादेशी है, लेकिन फोटो किसकी होनी चाहिए थी यहाँ पर? फोटो होनी चाहिए थी महमूद हसन देवबंदी की, जिन्होंने जामिया मिलिया इस्लामिया की नींव रखी भारत में और जिनकी सिल्क लेटर्स करके एक बहुत मशहूर जो कहानी है जिसके तहत उन्होंने भारत की आज़ादी में अपना योगदान भी दिया। उनका देहांत हो गया था 1920 में, लेकिन कहा जाता है कि महात्मा गांधी ने खुद महमूद हसन देवबंदी से कहा था कि आप जामिया मिलिया इस्लामिया की नींव रखिए। और दारुल उलूम देवबंद उत्तर प्रदेश के बहुत ही जाने माने ये टीचर रहे, प्रोफेसर रहे और वहां पर बच्चों को पढ़ाया। हिंदू मुस्लिम एकता का प्रतीक माने जाते थे महमूद हसन देवबंदी। उनकी जगह पर इन बांग्लादेशी मौलाना जी की फोटो यहाँ पर लगी हुई है, जिनका भारत की आजादी में कोई योगदान नहीं है। अब ये गलती है आम आदमी पार्टी की तरफ से और अभी तक इसको सही नहीं किया गया है। कई महीनों से ये बोर्ड यहीं पर लगा हुआ है और आज भी ये बोर्ड यहीं पर लगा हुआ है। तो सवाल ये है कि क्या आम आदमी पार्टी को इस बात का पता नहीं था कि यहाँ पर ये बोर्ड लगा हुआ है? ये एक गलती है जिसको सुधारना चाहिए, क्योंकि कौन है हमारे देश के फ्रीडम फाइटर्स, इसके बारे में हम किताबों में लिखते हैं, बच्चों को एजुकेट करते हैं और ये एक तरीके से गलती है। इसलिए इसे कब ठीक किया जाएगा, ये अपने आप में एक बहुत बड़ा सवाल खड़ा होता है। बहरहाल जामिया में अभी भी ये बोर्ड लगा हुआ है और देखते हैं इस गलती को कब ठीक किया जाता है, क्योंकि ये जो तस्वीर लगी है ये इनका मौलाना महमूदुल हसन का भारत की आज़ादी में कोई योगदान नहीं है और भारत की आज़ादी का अमृत महोत्सव हम मना रहे हैं, लेकिन ऐसी गलतियां मिसलीड करती हैं लोगों को, क्योंकि ये हमारी आज़ादी के फ्रीडम फाइटर नहीं है।